नमस्कार दोस्तों, आपके साथ मैं हूं मुबशरा। दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी के 9 साल बेमिसाल के कारनामे और ये दिखाने की कोशिश करें लगातार कि भारतीय जनता पार्टी ने 9 सालों में बेहतरीन काम किया है और ये बखान करती रहती है, चाहे भाजपा का मंत्री हो, सांसद हो या फिर खुद फोटोजीवी प्रधानमंत्री ही क्यों ना हो। 9 साल बेमिसाल को इस तरह से दिखाते हैं कि मोदी है तो मुमकिन है और प्रधानमंत्री मोदी ने अपने नेतृत्व में देश को कहां से कहां पहुंचा दिया है। दोस्तों, भले ही प्रधानमंत्री मोदी के कार्यकाल को एक दशक पूरा होने वाला है, यानी कि 10 साल का जो कार्यकाल है वो पूरा होने जा रहा है और 2024 के लिए भाजपा की तैयारी किस तरीके से है वो भी आप लगातार देख रहे हैं। लेकिन अब जो खबर सामने आई है वो 9 साल बेमिसाल के जो भारतीय जनता पार्टी के झूठे खोखले नारे हैं, वादे हैं, उन सभी को फुस कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, जिस तरह का रुझान सामने आ रहा है, तस्वीरें हम आपको लगातार दिखाते हैं, तस्वीरें हम दिखाते हैं, आपको बताते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के जो बड़े-बड़े दिग्गज अधिकारी हैं, बड़े-बड़े दिग्गज मंत्री हैं, उनको किस तरह से जो है जनता आईना दिखा रही है। खुद प्रधानमंत्री मोदी के साथ जो हुआ मध्य प्रदेश में, वो एक जनसभा को संबोधित करने गए, उसके बीच में वहां पर क्या कुछ हुआ वो आपने देखा। बड़े-बड़े जो नेता हैं, ज्योतिरादित्य सिंधिया हो या फिर अनुराग ठाकुर हो या फिर खुद भारतीय जनता पार्टी के स्टार प्रचारक या स्टार चेहरा जो कह सकते हैं प्रधानमंत्री मोदी, सभी को जनता ने अब आईना दिखाना शुरू कर दिया और बता दिया है कि भारतीय जनता पार्टी अब और हम आपको नहीं सहेंगे। दोस्तों, ऐसी खबर अब सामने आई है उत्तर प्रदेश के बरेली से और खुद भाजपा के क्षेत्र से, यानी कि संसदीय क्षेत्र से। दोस्तों, यानी कि भारतीय जनता पार्टी के जो सांसद है उस अपने लोकसभा क्षेत्र से उस सांसद को इतनी फजीहत देखने को मिली है, सुनने को पड़ी है कि उनको वहां से रफा दफा कर दिया गया, उन्हें वहां से भगा दिया गया और बाकायदा उनका विरोध किया गया, उनके खिलाफ नारेबाजी की गई, विरोध प्रदर्शन किए गए, सिर्फ इसलिए कि अब जनता ने ये दिखाना, ये बताना शुरू कर दिया है कि आपने अपने कार्यकाल में कुछ नहीं किया, झूठे वादे किए केवल। अब यानी कि दोस्तों, कुल मिलाकर बात करें तो भारतीय जनता पार्टी की असलियत अब सबके सामने आ चुकी है और सब लोगों को समझ में आ गया है कि बेरोजगारी, बढ़ती महंगाई और जिस तरह से विकास के मुद्दों को लेकर अब जो भाजपा ने किया उसके झूठे खोखले वादे अब फुस हो चुके हैं, अब वो सामने आ चुके हैं जनता के, जनता उनका विरोध प्रदर्शन करना शुरू कर दिया है। तो खबर में दिखाती हूँ आपको, भारत समाचार ने लिखी है, मेरा माटी मेरा देश कार्यक्रम में पहुंचे भाजपा सांसद, सांसद धर्मेंद्र कश्यप को ग्रामीणों ने सुनाई खरी खोटी। विकास नहीं होने से नाराज ग्रामीणों ने घेराव किया। ग्रामीणों ने BJP सांसद धर्मेंद्र कश्यप का घेराव करते हुए नारेबाजी भी की और मुर्दाबाद के नारे भी लगाए। गाड़ी को आगे नहीं बढ़ने दिया ग्रामीणों ने और वहीं पर बवाल करते लगभग 20 मिनट तक ये बवाल चलता रहा दोस्तों। तो अब आप ये अंदाजा इससे लगा लीजिए कि जहां पर एक तरफ मध्य प्रदेश को लेकर तस्वीरें सामने आती हैं, जहां पर भाजपा के बड़े-बड़े सांसदों मंत्रियों को काले झंडे दिखाए जाते हैं, कभी उनकी जन आशीर्वाद यात्राओं पर पत्थरबाजी की जाती है, तो उनका स्वागत किस तरीके से किया जाए, 2024 का एक रुझान है। दोस्तों इसी के साथ खबर को हिंदुस्तान ने भी लिखा है, क्या कुछ लिखा है पूरा मामला मैं आपको बताती हूँ। मेरा माटी मेरा देश कार्यक्रम में युवकों का हंगामा, सांसद के सामने लगे मुर्दाबाद के नारे। यानी कि दोस्तों भाजपा सांसद अपने संसदीय क्षेत्र में मेरा माटी मेरा जो देश है उस कार्यक्रम को संबोधित करने गए थे, वहां पर पहुंचे थे, लेकिन उनको पहुंचने ही नहीं दिया गया। ग्रामीणों ने उनका घेराव कर लिया, मुर्दाबाद के नारे लगाए, उनसे सवाल किए कि आखिरकार आपने क्या किया, कोई विकास नहीं किया। बरेली जिले के आंवला के अनंतपुर गांव में मेरा माटी मेरा देश कार्यक्रम में हिस्सा लेने धर्मेंद्र शाह कश्यप का लोगों ने विरोध कर दिया। लोगों ने मुर्दाबाद के नारे भी लगाए, इसे लेकर तीखी नोकझोंक भी हुई। हालांकि सांसद ने इस तरह की किसी घटना से इनकार कर दिया है। शुक्रवार को आंवला विधानसभा क्षेत्र के गांव अनंतपुर गांव में पंचायत सचिवालय पर मेरा माटी मेरा देश कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। तो दोस्तों तस्वीरें भी है उसकी हमारे पास में, आप तस्वीरों को देख सकते हैं जहां पर सांसद का विरोध किस तरीके से किया जा रहा है, क्या हो रहा है, तो वो आप वीडियो देखिए, उसके बाद आपसे आगे बात करते हैं। तो दोस्तों वीडियो आपने देखा कि किस तरह से भारतीय जनता पार्टी के सांसद का उन्हीं के संसदीय क्षेत्र में इस तरीके से स्वागत किया गया है, इस तरीके से उनके खिलाफ में हल्ला बोला है ग्रामीणों ने और खुलकर बोला है और खुलकर नारेबाजी की है और ये दिखा दिया है कि भाजपा तुम्हारी असली हैसियत क्या है। इसके बाद युवकों ने कहा कि गांव में ग्राम सांसद निधि से सड़क नहीं बनी है। धर्मेंद्र कश्यप ने कहा कि लोकसभा क्षेत्र बड़ा है, उन्होंने विकास कार्य कराए हैं। ये सुनकर युवकों ने हंगामा शुरू कर दिया। ऐसे में भाजपा कार्यकर्ताओं और सांसद की सुरक्षा में तैनात पुलिसकर्मियों ने तीनों युवक को कार्यक्रम से बाहर कर दिया। आकर युवक ने नारेबाजी करने लगे। तीनों में से एक युवक का आरोप है कि विकास कार्यों से संबंधित सवाल पूछने पर भड़के सांसद ने उसे थप्पड़ भी मार दिया। इससे संबंधित एक वीडियो भी वायरल हो जिसमें सांसद की गाड़ी जा रही है। लोग कह रहे हैं कि आखिर सांसद ने थप्पड़ क्यों मारा। तो दोस्तों एक युवक ने ये आरोप भी लगाया है भाजपा सांसद पर कि आरोप के युवक को थप्पड़ भी मारा और उसके बाद में मुर्दाबाद के नारे भी लगाए गए। यानी कि सवाल जवाब किए जा रहे थे कि संसदीय क्षेत्र जो है वो बड़ा है तो इसलिए वहां पर विकास कार्य धीरे धीरे करके कराए जा रहे हैं, लेकिन इस पर युवक जो है ग्रामीण वो भड़क जाते हैं और उन्होंने कहा कि आपने कुछ विकास नहीं करवाया, जिसके बाद में युवक के थप्पड़ मारने का आरोप भी सांसद पर लगाया गया है। दोस्तों इसके साथ ही जो भाजपा सांसद है उसने कुछ अपनी सफाई में क्या कुछ कहा है वो भी आप सुनिए। आंवला सांसद धर्मेंद्र कश्यप का कहना है कि मैं अपने साथियों के साथ अंतपुर गांव में मेरी माटी मेरा देश कार्यक्रम में हिस्सा लेने गया था। पंचायत भवन में बैठक की। मीटिंग के दौरान गांव में साफ सफाई को लेकर पूर्व प्रधान के दो बेटों की मौजूदा प्रधान से कहासुनी हो गई। समझाने की कोशिश की, पूर्व प्रधान के बेटे नहीं माने। प्रधान ने पुलिस को फोन करके बुला लिया। बाद में पूर्व प्रधान ने अपने बेटों के साथ प्रधान पक्ष से माफी भी मांग ली।
मामला रफा दफा कर दिया गया, मैंने किसी को थप्पड़ नहीं मारा। तो सांसद ने इस पर यह कहा है कि किस तरह से वहां बहसबाजी हुई, कैसे मामला आगे बढ़ा, लेकिन मैंने थप्पड़ नहीं मारा है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर सवाल यही उठता है कि किस तरीके से 2024 से पहले हर राज्य के रुझान सामने आए, चाहे वो मध्य प्रदेश हो, चाहे तेलंगाना हो, या फिर चाहे वो उत्तर प्रदेश हो, या फिर राजस्थान हो, हर जगह जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी अपने बड़े-बड़े नेताओं को, मंत्रियों को चुनावी प्रचार करने के लिए भेज रही है, लेकिन जिस तरह से उनको वहां पर जाकर सामना करना पड़ रहा है, वो अपने आप में कई सारे सवाल भी दिखाता है, सवाल खड़े करता है और ये बताता है कि भाजपा से कितनी खफा है जनता। दोस्तों अभी हाल ही में तीन वीर जवानों की शहादत होती, जिस पर प्रधानमंत्री मोदी ने एक शब्द भी नहीं कहा। तो तमाम चीजें, तस्वीरें जो दिखाती है कि भाजपा का रवैया किस तरीके का है, किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी लोगों को लड़ाने भिड़ाने का काम करती है और किस तरह से उसका पूरा साथ देते हैं भाजपा के सारे नेता। तो आप इस मुद्दे पर क्या सोचते हैं, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और ऐसी तमाम वीडियोस के लिए बने रहिए मेरे साथ the Kantap पर।